अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में we are going to talk about the Anthoceros. इसमें सबसे पहले सिस्टमेटिक पोजीशन में Classification जानेंगे, फिर ऑकरेंस में नंबर ऑफ स्पीशीज़, फिर हैबिटेट जानेंगे। Thallus structure में हम लोग डोर्सी वेंट्रल होता है, डोर्सल सरफेस, वेंट्रल सरफेस सारा समझेंगे। फिर Reproduction में vegetative as well as sexual reproduction जानेंगे। फिर सेक्सुअल Reproduction के बाद हमारे पास स्पोरोफिटिक बॉडी आते हैं in the form of sporophyte, वो कंप्लीट डिस्कस करेंगे, कौन कौन से स्ट्रक्चर्स आपको देखने को मिलता है, spores कैसे बनता है। फिर लास्ट में एक डायग्राम के माध्यम से पूरा लाइफ साइकिल भी जानेंगे। नाउ सबसे पहले सिस्टमेटिक पोजीशन यानी Classification की बात करें Anthoceros के, तो ये डिवीजन ब्रायोफाइटा के अंदर आता है। और जितने भी ब्रायोफाइट्स है यहाँ पे याद रखिएगा, we also called it in amphibians of plant kingdom. ये इसलिए क्योंकि यहाँ पे water is very necessary. Without water जो मेल गैमेट बनता है ना, वो स्विम करके एक के पास जा ही नहीं सकता। That means sexual reproduction without water bryophytes में कंप्लीट ही नहीं हो सकता। दो bryophytes terrestrial होता है बट इनके लाइफ साइकिल में इनको वाटर चाहिए होता है, that's why they are called as amphibian of plant kingdom. आपका Anthoceros जो है क्लास एंथोसेरोटॉप्सिडा के अंदर आता है। और यहाँ पे एक चीज़ और याद रखिएगा, एंथोसेरोटॉप्सिडा को commonly called it in hornwort. ये इसलिए क्योंकि ये गेमेटोफिटिक थैलस के ऊपर जो स्पोरोफिटिक बॉडी बनती है, इस डायग्राम में देख सकते हैं, ये हॉर्न लाइक होती है, इसीलिए इन्हें हम hornworts भी कहते हैं, जितने भी आपके क्लास एंथोसेरोटॉप्सिडा के मेंबर्स होते हैं। आपका जो Anthoceros जीनस जो है ना, ऑर्डर एंथोसेरोटेल्स के अंदर आता है और Anthoceros हमारा फैमिली जो है एंथोसेरोटस, ये नाम से ही आपको Anthoceros Anthoceros लगा हुआ, तो बहुत ही सिंपल है। तो जीनस हमारा Anthoceros जिसके बारे में हमें कंप्लीट डिस्कस करना है। Now next हमारा ऑकरेंस। ऑकरेंस में सबसे पहले नंबर की बात करें तो Anthoceros का अबाउट 200 species आपका पूरी दुनिया से रिपोर्टेड है। अगर हम India की बात करें तो अबाउट 25 species India से रिपोर्टेड है। India का नाम आते हैं यहाँ पर कश्यप साहब को याद रखिएगा, because he is known as father of Indian bryology. और इन्होंने तीन species रिपोर्ट करा था, Anthoceros himalayensis, Anthoceros erectus and Anthoceros chambensis, जो कि इन्होंने Western Himalaya region से रिपोर्ट करा था at an altitude of 5000 to 8000 feet. और Western Himalaya region आपके इस मैप में देख सकते हैं, आपका पंजाब, जम्मू एंड कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के एरिया आते हैं, जो कि आपका अल्टीट्यूड हाई है, तो इनके हिली एरियाज में ये तीन species कश्यप साहब ने रिपोर्ट करा था। और यहाँ पे जितने भी हमारे species हैं ना Anthoceros के, that are terrestrial in nature. Means इससे पहले जो मर्केंशिया हमने डिस्कस करा था उसमें कुछ species आपके एक्वाटिक था, बट यहाँ पे सारे species आपके terrestrial हैं। और अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो ये मोस्टली temperate और tropical रीजन में पाया जाता है। मींस यहाँ पे अर्थ का यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, जो इक्वेटोरियल लाइन के पास होता है हमारा tropical रीजन होता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और साउदर्न हेमिस्फीयर में। फिर उसके आगे हमारा ग्रीन से जो शो कर रहा है that is the temperate region, दोनों हेमिस्फीयर नॉर्दर्न में भी और साउदर्न में भी। तो जनरली आपके पोलर रीजन जो होती है ना, जिसे फ्रिड जोन भी कहते हैं, जो कि हमारा येलो से यहाँ पे इस डायग्राम में शो करा है, यहाँ पे आपको Anthoceros का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं देखा गया है। अगर हम हैबिटेट की बात करें तो these are mostly present in moist and shady condition. यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला डायग्राम Anthoceros का, जनरली ये moist और shady condition में होता है। moist इसलिए मैंने पहले बताया कि water is very necessary for fertilization. और ये river bank के पास जो हमारा जहाँ पे पानी ज़्यादा रहेगा और रॉक्स के crevices में पाए जाते हैं। नाउ आगे जितने भी हमारे टॉपिक्स है उसको पहले समझने से पहले Anthoceros का लाइफ साइकिल जान लेते हैं, जिससे चीज़ें हमें समझने में बहुत आसानी होगी। तो ये Anthoceros का लाइफ साइकिल है। लाइफ साइकिल कहाँ से स्टार्ट करें, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। स्पोर, ये लोअर प्लांट है तो यहाँ पे सीड ना हो कि हमारा स्पोर होगा। और यहाँ पे ये याद रखिएगा ये स्पोर हैप्लॉइड होती है, कैसे बनती है हम अभी देखेंगे। तो हमारे पास यहाँ पे ये स्पोर हैप्लॉइड है, ये स्पोर जर्मिनेट करके that will give rise to in a plant body that we called it in a gametophyte. Gametophyte इसलिए क्योंकि यहाँ पे हैप्लॉइड सेट ऑफ क्रोमोसोम होंगे, क्योंकि ये स्पोर हैप्लॉइड था। और ये प्लांट बॉडी जो है ना ग्रीन होती है, इंडिपेंडेंट होती है, अपने से खाना प्रिपेयर करता है। और जब ये मैच्योर हो जाता तो इसके ऊपर सेक्स ऑर्गन बनते हैं, फीमेल सेक्स ऑर्गन आर्चिगोनिया और मेल सेक्स ऑर्गन हमारा एंथेरिडिया। फीमेल सेक्स ऑर्गन के अंदर हमारा एग बनता है और एंथेरिडिया में हमारे पास एंथेरोजाइड्स बनेंगे जो कि मेल गैमेट फ्लैजिलेटेड होती है और फ्लैजिला है इसीलिए इन्हें मोटाइल होती है, that's why they needs water. और वाटर होगा तभी ये स्विम करके एक के पास जाएगा और जब आपका ये एक के पास फर्टिलाइज करता है तो that will give rise to in zygote. ये दो हमारे गैमेट्स हैं वो हैप्लॉइड है क्योंकि हैप्लॉइड प्लांट से बन के आ रहा है। दो हैप्लॉइड सेल आपस में फ्यूज करेगा तो हमारे पास जाइगोट बनेगा और यहीं से हमारा स्पोरोफिटिक फेज स्टार्ट होती है क्योंकि ये डिप्लॉइड है। यही जाइगोट अब आका क्या करेगा, that will finally go under the division और अल्टीमेटली हमारे पास एक प्लांट बॉडी फिर से बन के आती है, that we called it in a sporophyte. और ये Sporophyte जो है ना जाइगोट से बना तो इसमें सारे क्रोमोसोम जो है हमारा सेट क्या होगा, double set means diploid set होगा। अब ये स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी याद रखिएगा अलग से आपको देखने को नहीं मिलता। अभी हम लोगों ने डिस्कस करा था hornworts, इन्हें इसलिए क्यों कहते हैं क्योंकि यहाँ पे जो Sporophyte है वो हॉर्न लाइक होती है, गेमेटोफिटिक प्लांट बॉडी के ऊपर होती है, बट हमारे life cycle में हम अलग अलग पढ़ रहे हैं समझने के लिए। तो ये स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी है, इसी में हमारे पास एक स्पेशलाइज सेल होती है स्पोरोजिनस सेल, इसी में हमारे स्पोर मदर सेल होती है। ये स्पोर मदर सेल आपका स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी से बन रहा है तो ये डिप्लॉइड होगा। ये spore mother cell that will go under the meiosis, meiosis होगा तो यहाँ पे जितने भी spores बनेंगे वो हैप्लॉइड होंगे और यहाँ पे जितने भी spores बनेंगे हैप्लॉइड होंगे। अभी जस्ट हम लोगों ने स्टार्ट करा था, ये स्पोर आगे जाके फिर से इस प्लांट बॉडी को जन्म देगा। इन दिस वे इनका पूरा लाइफ साइकिल चलता है। नेक्स्ट हमारा thallus structure in case of Anthoceros. Thallus structure हम दो हेडिंग में पढ़ेंगे, एक फर्स्ट मॉर्फोलॉजी देखेंगे एक्सटर्नल लुक, फिर उसके बाद एनाटॉमी डिस्कस करेंगे। तो मॉर्फोलॉजी में हम लोगों ने अभी लाइफ साइकिल में जस्ट देखा, इनकी मेन प्लांट बॉडी जो है ना वो हैप्लॉइड होती है, that means gametophyte, gametophytic plant body main है। और ये आपको डार्क ग्रीन कलर देखने को मिलता है, डायग्राम में देख सकते हैं। ये जो है ना आपको हॉरिजॉन्टली ज़मीन पे ग्रो करता है, that means they shows prostrate nature. और इनका यहाँ पे डायग्राम में डोर्सल सरफेस और वेंट्रल सरफेस आपको लुक वाइज दिखने में अलग होती है, that means they shows dorsiventral. और यहाँ पे आपको थैलस डायग्राम में देख सकते हैं लोब थैलस देखने को मिलता है। इनके डोर्सल सरफेस पे आपको कोई मिडरिब नहीं दिखता, ये इंपॉर्टेंट है, नो डिस्टिंक्ट मिडरिब, जिस तरह से आपको मर्केंशिया में देखने को मिल रहा था।
अब इसके वेंट्रल सरफेस पे यहाँ पे देखिए हमारे पास राइजाइड्स प्रेजेंट होते हैं, इस डायग्राम में देख सकते हैं। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये चीज़ है कि राइजाइड में सिर्फ स्मूथ वॉल्ड राइजाइड्स पाए जाते हैं। ये देखिए स्मूथ वॉल्ड राइजाइड का डायग्राम है ये वाला। और यहाँ पे क्या एब्सेंट है फिर, ट्यूबरकुलेट राइजाइड्स और स्केल जो है जनरली आपका एब्सेंट है, जो कि मर्केंशिया में वेल डिफाइंड था। इससे पहले हम लोगों ने इससे पहले वीडियो में देखा है, अगर वो नहीं देखा तो पहले उसको देखिए फिर इस तरह आइएगा, इस तरह समझिएगा। अब इनके वेंट्रल सरफेस पे हमें इस डायग्राम में देख सकते हैं छोटे छोटे स्पॉट्स होते हैं, डार्क ब्लूइश ग्रीन स्पॉट, और ये आपको वेंट्रल सरफेस पे देखने को मिलता। एक्चुअली ये आपके म्यूसिलेजिनस कैविटीज है जिसके अंदर आपको एक ब्लू ग्रीन अलगी पाया जाता है, that is the nostoc. ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब जब आपका थैलस जो है वो मैच्योर कर जाएगा, इनके ऊपर आपको सेक्स ऑर्गन्स भी देखने को मिलता। यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि सेक्स ऑर्गन जो है ना इनके थैलस डोर्सल सरफेस पे एम्बेडेड मींस धसे रहते हैं, अलग से बाहर निकल के नहीं आते। इससे पहले मार्केंशिया में देखा था एंथेरोडियोफोर, आर्चिगोनियोफोर स्पेशल ब्रांचेस बन रहे थे। Anthoceros में ऐसा नहीं है, डोर्सल सरफेस में ये हिडन है, मींस छुपा हुआ धसा रहता है इनके सेक्स ऑर्गन आर्चिगोनिया और एंथेरिडिया, और ये that's why they growth जो है आपका एंडोजीनियसली आपके सेक्स ऑर्गन डेवलप्ड होता है। जब आपका सेक्स ऑर्गन मैच्योर हो जाए और जब फर्टिलाइजेशन हो जाती है तो हमारे पास एक मेन स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी जो आपको नज़र आती है, और ये स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी जो है ना आपको हॉर्न लाइक नज़र आती है। That's why Anthoceros is also called horn. और इसी Sporophyte का नीचे वाला हिस्सा पे जो है ना आपको एक शीट लाइक कवरिंग रखती है, that we called it in a involucre.
Words.
यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, ठीक है। अगर हम ग्रोथ की बात करें, Anthoceros कैसे ग्रोथ करता है, तो यहाँ पे जो है ना एक सिंगल सेल के भी थ्रू होता है, और ये भी देखा गया है मार्जिनल पे हमारे पास कुछ मेरिस्टेमेटिक सेल्स होती है, उनके थ्रू भी आपके हमारे Anthoceros में ग्रोथ होती है। Now next हमारा एनाटॉमी मॉर्फोलॉजी के बाद Anthoceros का। एनाटॉमी के लिए हमें वर्टिकल ट्रांसवर्स सेक्शन की कटिंग करना पड़ेगा, और जब माइक्रोस्कोप के अंदर देखेंगे तो नीचे वाला डायग्राम कुछ आपको सेल इस तरह से देखने को मिलता है। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पे कोई सेलुलर डिफ्रेंशिएशन नहीं देखने को मिलता। जिस तरह से हमारे पास एनकेंशिया में देखा था, हमारे पास वो जो आपका जब सेक्शन कटिंग करते हैं तो दो जोन देखने को मिलता है, इस डायग्राम में देख सकते हैं। ऊपर वाला फोटोसिंथेटिक जोन जो कि ग्रीन सेल दिख रहा है, नीचे वाला येलो स्टोरेज जोन। तो ये हमारा मर्केंशिया में था, बट यहाँ पे Anthoceros में आपको ऐसा कोई स्ट्रक्चर देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पे याद रखिए कि जितने भी सेल्स होती हैं ना सेंटर में थोड़े से थिक रहते हैं, इस डायग्राम में देख सकते हैं, और आपके मार्जिन पे थोड़े से थिन रहेंगे। और कितने सेल्स होंगे यहाँ पे, ये स्पीशीज टू स्पीशीज वेरी करता है। सिक्स टू एट सेल आपके Anthoceros लेवेसिस में, उसी तरह से थर्टी टू फोर्टी सेल्स आपका Anthoceros क्रिस्पलस में देखा गया है। और हमारे पास मर्केंशिया में एयर चैम्बर और एयर पोर्स प्रेजेंट रहता था, यहाँ पे एयर चैम्बर और एयर पोर भी टोटली एब्सेंट है, Anthoceros में नहीं है। Instead of air pore and air chamber हमारे पास यहाँ पे एक दूसरा कैविटी पाया जाता है, that we called it in a mucilaginous cavity, और ये आपके वेंट्रल सरफेस पे, लोअर सरफेस पे देखने को मिलता है। और इसी म्यूसिलेजिनस कैविटीज़ में हमारे पास एक ब्लू ग्रीन अलगी नॉस्टॉक रहता है, यहाँ पे इस डायग्राम में देख सकते हैं। ये देखिए ब्लू ग्रीन अलगी नॉस्टॉक दिखा गया, अल्गल फिलामेंट्स इनकी कैविटीज़ में रहते हैं, म्यूसिलेजिनस कैविटीज़ में।
फिर उसके बाद यहाँ पे ये याद रखिएगा ये कैविटीज जो है ना वेंट्रल सरफेस पे एक पोर के थ्रू खुलती है, that we called it in a slime pore. देखिए ये स्लाइम पोर है, ये कैविटी खुल रहा है, सारे कैविटीज आपके स्लाइम पोर के थ्रू वेंट्रल सरफेस पे मीन्स जो ज़मीन वाला सरफेस है वहाँ पे खुलेगा। और हमारे पास पता है कि वेंट्रल सरफेस के लोअर मोस्ट सेल से हमारे पास एक स्मूथ वॉल्ड राइजर्स हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, हम सेल की बात करें तो यहाँ पे हमें डिस्क शेप और ओवल शेप क्लोरोप्लास्ट देखने को मिलता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसी क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो है ना हमें बहुत सारे पायरेनाइड्स देखने को मिलता है। ये क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर है, ये वाला डायग्राम, इसमें हमारे पास ढेर सारे पायरेनाइड्स रहते हैं। और पायरेनाइड्स का फंक्शन क्या होता है, टू स्टोर द फूड। और यही जो है ना that is the characteristic feature of class Anthocerotopsida और Anthoceros का एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कि क्लोरोप्लास्ट में पायरेनाइड्स पाए जाते हैं, जो कि हमारे अलगी में था। नाउ नेक्स्ट हमारा reproduction in case of Anthoceros. Anthoceros में हमारा vegetative as well as sexual reproduction दोनों देखा गया। पहले वेजिटेटिव Reproduction डिस्कस करें तो इसमें सबसे पहला आता है हमारा फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन में क्या होता है, हमारा जो मान लीजिए मर्किंशिया का ओल्ड थैलस है, इसका जो आपका बैक साइड जो है ना ओल्डर पोर्शन ऑफ थैलस जो है ये वाला पोर्शन डेथ एंड डीके कर जाएगा। जब डेथ एंड डीके कर जाएगा तो जितने भी आगे हमारे पास लोब्स है ना वो सारे डिटैच होके that will form the independent plant by apical growth. Next है हमारा ट्यूबर। ये ट्यूबर जो है ना सेवरल स्पीशीज ऑफ Anthoceros में देखा गया है। इसमें ये ट्यूबर बनते कैसे हैं, during the end of growing season या अनफेवरेबल कंडीशन में जो थैलस का एपिकल पोर्शन जो है ना वो थोड़े से थिक हो जाते हैं बाय स्टोरिंग दी फूड। और जो है ना ये आपके अनफेवरेबल कंडीशन में बन रहा तो जितने भी थिक पोर्शन है ना वो आपका सर्वाइव कर जाता है, बाकी पोर्शन जो है वो ख़त्म हो जाता है। On the arrival of favourable condition जब आपका आ जाता तो ये ट्यूबर जर्मिनेट करके that will give rise to new plant body. फिर नेक्स्ट हमारा कुछ Anthoceros में गेमा देखा गया। गेमा हमारा पास एक स्टार्क स्पेशल स्ट्रक्चर होती है, हमने मर्किंशिया में बहुत अच्छे से डिस्कस करा था। और ये along the margin of dorsal surface पे बनता है और यही गेमा जो है ना अल्टीमेटली वहाँ से डिटैच होकर पेरेंटल बॉडी से that will give rise to new plant body. ये Anthoceros ग्लैंडुलोसस में देखा गया है गेमा कप, याद रखिएगा मर्किंशिया में तो बहुत कॉमन था। उसी तरह से हमारे पास परसिस्टेंट एपेक्सिस, इसमें क्या होता है कुछ स्पीशीज के Anthoceros में जो है ना ड्यूरिंग दी ड्राई सीजन सारे थैलस जो है ना पूरा थैलस जो है वो खत्म हो जाएगा एक्सेप्ट दी एपिकल पार्ट, और वही एपिकल पार्ट जो है ना बाद में that will resume the growth on the arrival of favourable condition. ये आपका Anthoceros फ्यूजीफॉर्मिस में देखा गया।
और यहाँ पे रुक के मैं अपने बुक के बारे में बताऊँ, टेक्स्ट बुक ऑफ बॉटनी जिसके वॉल्यूम फर्स्ट में माइक्रोब्स के अंदर आपको Virus और Bacteria का डिटेल मिलेगा। क्रिप्टोगेम्स के अंदर आपको Algae, फंजाई, लाइकन, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करा हुआ है। फिर जिम्नोस्पर्म भी अलग से डिस्क्राइब करा हुआ है। और ये बुक का कवर पेज है, ये इस बुक का आई एस बी एन नंबर है। इस बुक के दो यूनिक फीचर्स की बात करें तो इस बुक में जितने भी टॉपिक्स हम लोगों ने डिस्क्राइब करा हुआ है वो बुलेट पॉइंट फॉर्म में है, दैट मीन्स पैराग्राफ फॉर्म में नहीं है। सेकंड चीज़, इस बुक के मैक्सिमम टॉपिक का एक्सप्लेनेशन जो है ना आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं बुलेट पॉइंट फॉर्म में दिया हुआ है, जिसे रिमाइंड करने में आपको समझने में बहुत आसानी होगी। और यहाँ पे अगर आपको मेरे बीएससी के कंप्लीट वीडियोस चाहिए, प्लस इस लेक्चर का अगर आपको पीडीएफ चाहिए, जितने भी लेक्चर्स मैंने अपलोड करा उन सब का अगर आपको पीडीएफ एक्सेस करना तो प्लस बुक ऑर्डर करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सब का लिंक है, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं।
नाउ नेक्स्ट है हमारा sexual reproduction in case of Anthoceros. अभी हम लोगों ने वेजिटेटिव Reproduction पढ़ा। अगर कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे इस ईमेल आईडी पे लिख सकते हैं। तो सेक्सुअल Reproduction सबसे याद रखिएगा oogamous टाइप होता है, मीन्स यहाँ पे मेल गैमेट जो है वो मोटाइल होगा और फीमेल गैमेट एक जो है नॉन मोटाइल होगा। और Anthoceros के हमारे कुछ स्पीशीज जो है ना यहाँ पे देख सकते हैं that are dioecious, means इसमें जो आपके मेल प्लांट बॉडी और फीमेल प्लांट बॉडी अलग अलग होगा। मेल प्लांट बॉडी इस डायग्राम में देख सकते हैं, मेल प्लांट बॉडी पे मेल सेक्स ऑर्गन बनेगा और फीमेल प्लांट बॉडी पे फीमेल सेक्स ऑर्गन बनेगा। ये पिंक फ्लावर आपका मान लीजिए ये male sex female sex organ दिखा रहा और ये आपको जो है ना ग्रीन या ब्लू कलर जो है आपको मेल सेक्स ऑर्गन दिखा रहा है। और कुछ स्पीशीज हमारे यहाँ पे देख सकते हैं डायग्राम में himalayensis और कुछ स्पीशीज मोनेशियस होता है। तो इस डायग्राम में देख सकते हैं मोनेशियस क्या है, वो प्लांट बॉडी जिसमें आपका मेल प्लांट सेक्स ऑर्गन और फीमेल सेक्स ऑर्गन जो है दोनों ही एक प्लांट बॉडी के ऊपर बनेगा। और यहाँ पे याद रखिएगा मोनोशियस स्पीशीज जो है ना that are protandrous, means यहाँ पे मेल सेक्स ऑर्गन पहले बनेगा, बाद में जो है आपका फीमेल सेक्स ऑर्गन बनता है। और हमें पता है कि सेक्स ऑर्गन जो है ना यहाँ पे एम्बेडेड रहता है, मीन्स आपकी मर्केंशिया की तरह स्पेशल स्ट्रक्चर्स पे नहीं बनता, ये थैलस के अंदर धसे हुए रहते हैं, that means they develop endogenously, means अंदर अंदर से बनेगा। और यहाँ पे male sex organ we called it in antheridia और female sex organ we called it in archegonia. Now सबसे पहले हम development of antheridium means male sex organ कैसे बनता है वो अगर देखें तो ये डायग्राम के माध्यम से हम समझ लेते हैं, बहुत ही सिंपल है। डोर्सल सरफेस पे हमारे पास एक सेल रहता है सुपरफिशियल फर्टाइल सेल, यही सेल डिवाइड करके हमारे पास दो सेल बनाएगा। स्टार्टिंग में ऊपर वाला रूफ इनिशियल और अंदर की तरफ जो सेल बनता है that is the antheridial initial. फिर इसमें यहाँ पे इन दोनों के बीच में कैविटी बनती है that we called it in a mucilaginous cavity. तो यहाँ पे हमारा म्यूसिलेजिनस कैविटी का फॉर्मेशन हुआ और रूफ इनिशियल जो है ना हमारा रूफ मीन्स ऊपर वाला हिस्सा बनाएगा, that is the roof of antheridial chamber. और ये हमारे एंथेरिडियल सेल्स जो है ना वो डिवाइड करके हमारे पास डॉटर सेल्स बनाएंगे। जितने भी डॉटर सेल्स बनेंगे उतने हमारे यहाँ पे एंथेरिडिया बनेगा, इस चीज़ को याद रखिएगा। तो ये डॉटर सेल जो है ना, ये वाला जो डॉटर सेल है फिर से इनमें ट्रांसफर डिवीजन होकर हमारे पास दो सेल बनती है, एक एंथेरिडियल सेल और नीचे वाला स्टॉक सेल। फिर ऊपर वाला सेल आगे जाके फिर से डिवाइड करता है हमारे पास, डिवाइड करने के बाद एक ऑक्टेन एट सेल स्टेज आता है। फिर इसी एट सेल स्टेज में अब डिफ्रेंशिएशन होता है, बाहर वाला that will act as in a primary jacket cells, ये सेल्स डिवाइड करेंगे। फिर और अंदर वाला सेल जो है ना that we called it in a primary androgonial cell, यही primary androgonial cell that will act as an androcyte mother cell और प्राइमरी जैकेट सेल जो है ना आपके एंथेरिडिया का जैकेट बनाएगा। तो लास्ट में हमारे पास एक मेच्योर एंथेरिडिया जो है वो बन के आता है। तो ये इस मेच्योर एंथेरिडियम को समझ ले तो ये जनरली किस शेप का होगा, अवॉइड इन शेप होती है, इस डायग्राम में देख सकते हैं। और ये जो है एक स्टॉक के ऊपर आपका निकल के आता है जो अभी हम लोगों ने डिस्कस करा। और इन्हें एक कवर करा रहता है एक सिंगल लेयर स्टेराइल जैकेट, इस डायग्राम में देख सकते हैं एक स्टेराइल जैकेट कवर कर रहा है। और यहाँ पे अंदर हमारे पास ढेर सारे एंड्रोसाइट मदर सेल्स बने हैं जो कि हमारे प्राइमरी एंड्रोगोनियल सेल से बन के आए हैं।
और बाद में जाके यही जो अंदर जो सेल्स बने ना एंड्रोसाइट मदर सेल, फाइनली जो है ना वो आपके मेल गैमीट्स बनाएंगे, that is the antherozoid. और अगर हम एक मेल गैमीट देखें जब ये निकल के आता तो किस तरह से होता, ये आपके हैप्लॉइड बॉडी पे बन रहा तो हैप्लॉइड इन नेचर होती है, ये यूनिसेलुलर होती है, यूनिन्यूक्लिएट होता है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये बाइफ्लैजिलेटेड होता है। इस डायग्राम में देख सकते हैं ये वाला डायग्राम। और ये एक लीनर बॉडी होती है, देखिए लीनर बॉडी ही है। और ये फ्लैजिला जो है इनका जो साइज जो है ना ऑलमोस्ट जितना इनकी बॉडी है उतनी इनके साइज होती है। और फाइनली जब आपके ढेर सारे यहाँ पे जो है ना एंथ्रीडिया मैच्योर हो जाएगा, फिर रूफ ऑफ एंथ्रीडियल कैविटी जो आपके रूफ इनिशियल से बना था वो रप्चर कर जाएगा और फाइनली जो आपके एंथेरोजॉइड जो है ना वो सराउंडिंग वाटर में रिलीज हो जाएगा, जहां से ये स्विम करके एक के पास जाएगा। Now next हमारा मेल सेक्स ऑर्गन के बाद development of archegonium means female sex organ. देखिए इस डायग्राम के माध्यम से समझते हैं फीमेल सेक्स ऑर्गन कैसे बनता है। हमारे डॉर्सल सरफेस पे एक one cell will act as an archegonial initial. यही आर्चिगोनियल इनिशियल में थ्री टाइम्स डिवीजन होगा, थ्री टाइम्स डिवीजन होगा तो हमारे पास चार सेल बन के आएंगे, बीच में एक बड़ा सा सेल बन के आएगा that we called it in primary axial cell, और बाहर सर से हमारे पास जैकेट इनिशियल। यही प्राइमरी एक्सियल सेल फिर से डिवाइड करेगा ट्रांसवर्स डिवीजन, तो बाहर साइड से हमारे पास आउटर सेल बनेगा और नीचे जो हमारे पास जो सेल बनेगा that we called it in inner और सेंट्रल सेल। फिर बाद में जाके ये आउटर सेल जो है ना कवर सेल्स और नेक कनाल सेल बनाएंगे और यही inner cell that will act as in a primary ventricanal cell. Primary ventricanal cell बाद में जाके हमारे पास एक सेल और एक दूसरा हमारे पास सेल बनाता है वेंट्रिकनाल सेल। तो फाइनली हमारे पास एक मैच्योर आर्चिगोनियम बन के आता है। तो आता है तो आर्चिगोनियम में एक्चुअल में होता क्या है, आर्चिगोनियम का ऊपर वाला हमारे पास two to four cover cell present होता है। हमारे पास नेक कनाल सेल की बात करें तो four to six neck canal cell present होगा और एक हमारे पास प्राइमरी वेंट्रिकनाल सेल से बन के आया वेंट्रिकनाल सेल और हमारे पास most important cell that is the egg cell, जिसके साथ आपका मेल गैमेट जो है वो फ्यूज करेगा। और यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, मार्केंशिया में हमारे पास एक स्टेराइल जैकेट जो है एंथो आर्चिगोनिया को प्रोटेक्ट कर रहा था, यहाँ पे कोई डिस्टिंक्ट स्टेराइल जैकेट हमारे पास आर्चिगोनिया ऑफ Anthoceros में नहीं देखा। जब हमारा मेल गैमीट जो है एंथेरोजॉइड और female gamete in the form of egg ready हो जाता है तो नेक्स्ट प्रोसेस हमारा होता है फर्टिलाइजेशन।
गया है।
और फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर का होना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि विदाउट वाटर जो है इस डायग्राम में देख सकते हैं स्पर्म जो है आपका स्विम करके एक के पास आ ही नहीं सकता। तो सबसे पहले फर्टिलाइजेशन से पहले क्या होता है, जो हमारे पास आपका आर्चिगोनिया ना, आर्चिगोनिया में नेक कनाल सेल और हमारे पास जो वेंट्रिकनाल सेल था वो डिसइंटीग्रेट करता है, एक म्यूसिलेजिनस मास जो है वो बनाता है और सराउंडिंग इन्वायरमेंट में थोड़ा सा रिलीज होता है, कुछ साइंटिस्ट का मानना है। और जब ये रिलीज होता है ना सराउंडिंग इन्वायरमेंट में, स्पर्म इनके तरफ अट्रैक्ट होती है। That means antherozoid जो है वो केमोटैक्टिक रिस्पॉन्स शो करेगा। मीन्स ये जो यहाँ से फीमेल गैमेट से जो भी केमिकल्स रिलीज हो रहा है उनके तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, तो ये अट्रैक्ट होके स्विम करके थ्रू वाटर यहाँ पे फाइनली आ जाता है। आने के बाद फर्टाइल फाइनली जो है ना आपका जो है ना male gamete that will fuse with the egg cell, और यहाँ पे दो हैप्लॉइड सेल फ्यूज कर रहा तो that leads to the formation of diploid zygote, या हम उस्पोर भी कहते हैं। और जो ही हमारा जाइगोट बनता है यहीं से हमारा गेमेटोफिटिक फेज एंड होता है। हमारा कौन सा फेज स्टार्ट होता है? Sporophytic फेज। नाउ यहाँ पे हम लोग लाइफ साइकिल को थोड़ा सा फिर से देख लेते हैं। ये गेमेटोफिटिक प्लांट बॉडी था, इसका हम लोगों ने Thallus structure और मॉर्फोलॉजी, एनाटॉमी सारा डिस्कस कर लिया। सेक्स ऑर्गन भी कैसे डेवलप्ड होता है, फाइनली हमारे पास गैमीट्स बनता है, ये गैमीट फ्यूज करके हमारे पास जाइगोट बनाता है और ये जाइगोट जो है अब जाके हमारे स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी में डेवलप्ड होगा। और हम लोग स्टार्टिंग में देखिए ये वाला डायग्राम हम लोग स्टार्टिंग में जो डिस्कस करा था, ये बॉडी जो है ना ये गेमेटोफिटिक प्लांट बॉडी है, नीचे जो दिख रहा है ये इनका जो आपको हॉर्न लाइक स्ट्रक्चर है ये स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी है। अब ये कैसे डेवलप्ड होता है वही हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। तो नेक्स्ट है हमारा स्पोरोफिटिक फेज। जैसे ही हमारा जाइगोट बनता है या स्पोर बनता है वहीं से हमारा स्पोरोफिटिक फेज स्टार्ट होती है। और ये स्पोरोफिटिक, ये जाइगोट और स्पोर सॉरी हमारा it is the mother cell of all the sporophytic generation. Mean जो Sporophyte हमारे पास बॉडी बन के आता है ये कुछ इस तरह से, जिसमें हमारे नीचे जो है foot देखने को मिलता है जो कि आपके गेमेटोफिटिक प्लांट बॉडी में इंसर्टेड रहता है। बीच में हमारे पास meristematic region in the form of seta और एक ऊपर हमारे पास इलोंगेटेड हमारे पास कैप्सूल रहता है। तो ये स्ट्रक्चर बाद अभी हम लोगों ने स्टार्टिंग में भी देखा था, एक इलोंगेटेड हॉर्न की तरह निकल के आता है। तो ये स्ट्रक्चर देखेंगे कि किस तरह से बनता है। तो इसमें सबसे पहले याद रखिएगा हमारा जो जाइगोट जो है ना डेवलपमेंट कैसे होता है उसका। तो जाइगोट जो है इसमें एक वर्टिकल डिवीजन होती है स्टार्टिंग में। जितने भी हमारे दूसरे ब्रायोफाइट्स है, मैक्सिमम ब्रायोफाइट्स में स्टार्टिंग में जो डिवीजन होती है वो ट्रांसवर्स होती है हॉरिजॉन्टल ऐसे, बट यहाँ पे डिवीजन ऐसे हो रही है ऊपर से नीचे की तरफ, मीन्स वर्टिकल, जो कि इसे स्पेसिफिक बनाता है, याद रखिएगा। और यहाँ पे हमारे पास टू इक्वल सेल बन के आता है, वही टू इक्वल सेल में बाद में जाके ट्रांसवर्स डिवीजन होती है। देखिए ट्रांसवर्स डिवीजन होके हमारे पास एक क्वाड्रेंट चार सेल का स्टेज बन के आता है, इस डायग्राम में देख सकते हैं। फिर इसी फोर सेल स्टेज में हमारे पास फिर से वर्टिकल डिवीजन होती है। वर्टिकल डिवीजन होने के बाद हमारे पास एक एट सेल स्टेज आता है जिसे हम ऑक्टेन। तो ये ऑक्टेन स्टेज जो है ना हम दो टायर में डिवाइड कर सकते हैं, upper tier and lower tier, ऊपर वाला अपर टायर और नीचे वाला लोअर टायर। अपर टायर में बाद में क्या होता है, अपर टायर में जो है ना जो हमारे पास यहाँ पे सेल्स है इसमें ट्रांसफर डिवीजन होती है। इसमें ट्रांसफर जो डिवीजन होती है स्टार्टिंग में, बाद में अपर टायर ये जो है ना ट्रांसफर डिवीजन होकर अपर टायर के सेल्स बन रहे हैं, इन्हीं में फिर से पेरिक्लाइनल डिवीजन होती है। जब यहाँ पे अपर टायर में ट्रांसफर्स के बाद पेरिक्लाइनल डिवीजन होती है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, हमारे पास अब दो रीजन देखने को मिलता है। अंदर वाला जो अपर टायर में जो रीजन था ना, that we called it in endothecium, जो कि यहाँ पे आपको बिल्कुल एकदम से ट्रांसपेरेंट दिख रहा है, और बाहर वाला that is we called it amphithecium, means ये बाहर साइड से देखिए थोड़ा सा ग्रेइश आपको नजर आ रहा है, that is the amphithecium. फिर उसके बाद जो हमारा यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एंडोथीशियम जो है ना, that will form the columella of capsule. बाद में जाके ये columella बनाता है जो कि स्पोर डिस्पर्सल में मदद करेगा। columella हमारा मर्केंशिया में एब्सेंट था और मर्केंशिया में एंडोथीशियम जो है वो मेन आपका सेल्स बना रहे थे, आर्चिस्पोरियम यहाँ पे नहीं है। एंडोथीशियम जो है वो columella को बनाता। बाद में ऊपर वाले बाहर साइड से जो आपके पास सेल्स है दैट जो एम्पीथीशियम बना था, ये फिर से डिवाइड करके दो सेल्स आपको देंगे, जैकेट इनिशियल और अंदर की तरफ से आर्चिस्पोरियम और स्पोरोजिनस टिश्यू। मीन्स ये एम्फीथीशियम जो है ये फिर से डिवाइड करके हमारे पास बाहर साइड से जैकेट लेयर और अंदर तरफ से आर्चिस्पोरियम, और सेंटर में तो हमारा columella है कि जो कि एंडोथीशियम से बन के आया था। फिर बाद में जाके ये जैकेट इनिशियल जो है ना आपके कैप्सूल का पूरा वॉल बनाएगा, जो कि four to six layer capsule wall होती है, जिसमें आपका क्लोरोप्लास्ट भी प्रेजेंट होता है। और अंदर में जो आर्चिस्पोरियम जो था ना वो डिफ्रेंशिएट होकर हमारे पास यहाँ पे दो तरह के सेल्स बनाएंगे, एक स्पोर मदर सेल, दूसरा elater mother cell. Mean archisporium हमारे यहाँ पे डिफ्रेंशिएट होके, ये आर्चिस्पोरियम इस डायग्राम में देखिए, आर्चिस्पोरियम डिफ्रेंशिएट होके हमारे पास दो सेल बना रहे हैं, pseudo elater mother cell and spore mother cell. फिर बाद में इस स्पोर मदर सेल में आपका मियोटिक डिवीजन होके हमारे पास ढेर सारे spores बनाएंगे और ये स्पोर जो है आपके हैप्लॉइड होंगे। और इले-, pseudo elater mother cell mitotically divide करके हमारे पास बाद में pseudo-elaters. यहाँ पे एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, यंग स्टेज आपका Sporophyte जब होती है ना वो कंप्लीटली सराउंड करा रहता है by the sheath we called it in a calyptra और इन्वोल्यूकर। यहाँ पे स्टार्टिंग में जो आपका कैप्सूल जब छोटा होता है तो इनको ये वाला देखिए इस बार डायग्राम में देख सकते हैं, इन्वोल्यूकर जो है वो प्रोटेक्ट करता है और ये इन्वोल्यूकर जो है जो है ना आपके गेमेटोफिटिक प्लांट बॉडी का पार्ट है, that means haploid होगा, याद रखिएगा, क्योंकि आधा ये आर्चिगोनियम और आधा आपके गेमेटोफिटिक थैलस से बन के आ रहा है। तो यहाँ पे फिर से हम लाइफ साइकिल डायग्राम देख ले। देखिए हमारे पास जो जाइगोट बना है, ये zygote that will finally give rise to this sporophytic plant body, sporophyte जो बना के देता है। इन्हीं Sporophyte बॉडी में हमारे पास स्पोर मदर सेल जो है आपके एम्फीथीशियम सेल सेल्स में बन के आया था, वो फाइनली आपका मियोसिस शो करता है। मियोसिस करके हमारे पास फिर से जो spores बनाते हैं वो हैप्लॉइड होती है। ये स्पोर फिर से आगे जाके जर्मिनेट करेगा तो that will give rise to the gametophytic plant body. तो इन this way हमारा पूरा लाइफ साइकिल चलता है Anthoceros का।
नाउ नेक्स्ट हमारा है structure of mature Sporophyte और स्पोरोगोनियम। देखिए एक मैच्योर Sporophyte जो है ना हम तीन पार्ट में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, foot, the meristematic zone and capsule. और नेचर में आपको किस तरह से देखने को मिलता है इस डायग्राम में आप देख सकते हैं। ये कुछ इस तरह से आपको राइट साइड पे देखिए डायग्राम, ये गेमेटोफिटिक थैलस के ऊपर आपको Sporophyte दिख रहा है। सबसे पहले अगर हम foot की बात करें तो foot जो है ना हमारा बल्बुलर स्ट्रक्चर होती है, पेरेन्काइमेटस होती है और ये आपके गेमेटोफिटिक प्लांट बॉडी में धसा रहता है। इस डायग्राम में देख सकते हैं ये वाला पोर्शन। और इनका मेन काम क्या है इन foot का जो है ना absorption of water and mineral. देखिए हम लोगों ने जो है ना ये ग्रीन है, अपना खाना खुद से प्रिपेयर करेगा, बट वाटर और मिनरल एब्जॉर्प्शन के लिए इसको गेमेटोफिटिक प्लांट बॉडी के ऊपर डिपेंड रहना है। फिर उसके बाद foot के ऊपर हमारे पास एक जोन रहता है, meristematic zone, इंटरमीडिएट जोन और इंटरक्लेरल जोन, जो कि आपके सीटा को रिप्रेजेंट कर रहा है। मर्केंशिया में तो वेल डिफाइंड था, यहाँ पे सीटा जो है meristematic zone के फॉर्म में है और ये जो है ना कंटिन्यूअसली डिवाइड करके आपके कैप्सूल को जो है ना कैप्सूल के बेस पे सेल्स लगातार ऐड करते जाएंगे और आपके कैप्सूल का साइज दिन ब दिन बढ़ता जाएगा। और मेन ऊपर वाला जो पोर्शन होता है ना हमारा वो जो है कैप्सूल, और कैप्सूल में हमारे पास जनरली तीन स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। कैप्सूल का वॉल जो बाहर साइड से,
और फिर उसके कैप्सूल के अंदर हमारे पास अंदर साइड पे हमारे पास एक स्ट्रक्चर रहता है columella, और इन्हीं दोनों के वॉल और columella के बीच में हमारे पास स्ट्रक्चर रहता है that is the sporogenous tissue. तो सबसे पहले कैप्सूल वॉल की बात करें तो कैप्सूल वॉल जो है ना फोर टू सिक्स लेयर होती है, जो कि हमने अभी डिस्कस करा एम्फीथीशियम सेल से बनता है। और ये अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें एपिडर्मिस में आपका स्टोमेटा रहता है, प्लस कैप्सूल वॉल में हमारा क्लोरोप्लास्ट भी रहता है, जिसकी वजह से स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी खाना अपना खुद से प्रिपेयर करता है। फिर बीच में हमारे पास एक सेंटर स्टेराइल पार्ट रहता है that we called it in columella. In cell का आपका स्पोर फॉर्मेशन से कोई मतलब नहीं है, इनका मेन काम क्या है फिर to provide the mechanical support आपके Sporophyte को, क्योंकि बहुत लंबा होता है। सेकंड चीज़ ये वाटर कंडक्टिंग टिश्यू भी आ, मदद करता है, और सेकंड चीज़ ये डिस्पर्सल ऑफ spores में भी मदद करता है। फिर उसके बाद इन दोनों के बीच में आपके वॉल और किसमें columella के बीच में हमारे पास एक स्ट्रक्चर और रहता है that we called in sporogenous tissue. इन्हीं में हमारे पास स्पोर मदर सेल और इलेटर मदर सेल्स होते हैं, जिनमें स्पोर मदर सेल मियोसिस के थ्रू spores बनाते हैं और आपके pseudo elater mother cell pseudo elaters बनाते हैं। और हमारे पास जो स्पोर मियोसिस के थ्रू बनती है तो ये स्पोर जो है हमारे हैप्लॉइड इन नेचर होती है, यूनिन्यूक्लिएट होता है और टेट्राहेड्रल इन शेप होती है। दो हमारे पास इनकी स्पोर की वॉल करें तो एक्सोस्पोर और एंडोस्पोर मीन्स दो वॉल यहाँ पे प्रेजेंट रहता है। इलेटर्स मैंने पहले ही कहा आप लोगों को, यहाँ पे pseudo-elaters कहते हैं क्योंकि यहाँ पे थिकनिंग बैंड जनरली एब्सेंट होता है, जिस तरह से मर्केंशिया में था थिकनिंग बैंड था और स्पोर डिस्पर्सल में मदद कर रहा था, यहाँ पे इनका स्पोर डिस्पर्सल में रोल नहीं है। नेक्स्ट हमारा germination of spore and formation of young gametophyte. तो हमारे पास जो स्पोर बना वो हैप्लॉइड है क्योंकि वो मियोसिस के थ्रू बना है और यही हमारा गैमेटोफिटिक जनरेशन मेन प्लांट बॉडी को बनाएगा। After the period of few to few months to few weeks ये स्पोर जब आपका जर्मिनेट करेगा, जब ये सुटेबल सबस्ट्रेटम पे फॉल करेगा। और यहाँ पे जर्मिनेशन कैसे होती है, यहाँ पे ट्राई रेडिएट मार्क होती है, यहाँ पे देख सकते हैं। इन्हीं में से हमारा अंदर वाला जो है ना इनका जो वॉल है एंडोस्पोरियम वो बाहर निकल के आता है in the form of germ tube, और यही जर्म ट्यूब में बाद में कंटिन्यूसली डिवीजन होकर हमारे पास एक एट सेल स्टेज का सेल आता है that we called it in in sporeling. और इन्हीं स्पोरलिंग जो है इसके फोर डिस्टल सेल जो है ना finally that will act as an apical meristem, और यही हमारा एक गैमेटोफिटिक प्लांट थैलस बनाता है। नाउ लास्ट में हमारा life cycle of Anthoceros. देखिए life cycle of Anthoceros में हम लोगों ने देखा कि alternation of generation ये शो करता है। टू हमारे पास फेजेस देखने को मिलता है, एक हैप्लॉइड फेज जो कि गैमेटोफिटिक प्लांट बॉडी के फॉर्म में होता है, एक डिप्लॉइड फेज जो कि स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी के फॉर्म में होता है। ये लाइफ साइकिल का डायग्राम है, अभी हम लोगों ने समझ लिया। इसमें एक चीज़ ऐड करना, लाइफ साइकिल में आपको क्वेश्चन आए तो ना गैमेटोफिटिक प्लांट बॉडी के नीचे ना यहाँ पे आपको ट्यूबर्स, फ्रेगमेंटेशन, एसेक्सुअल मोड वाला Reproduction जो है ना, अब यहाँ पे एक वो जो है ना फ्लो चार्ट बना दीजिए तो ये लाइफ साइकिल का डायग्राम आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो जो है ना आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो यूज़फुल लगा आपके लिए तो इस वीडियो को लाइक करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे फीडबैक या कमेंट ज़रूर दीजिएगा। Thank you so much.